Periods जो हैं वो हम लड़कियों की लाइफ में बेहद अहम रोल प्ले करते हैं। अगर ये सही है तो माँ बनना भी आसान है, फर्टिलिटी हमारी सही रहती है। लेकिन जिनके पीरियड सही नहीं होते हैं, एक तो उनको इनफर्टिलिटी की समस्या हो जाती है, प्रेग्नेंट होना बेहद मुश्किल होता है उनके लिए। साथ ही शारीरिक समस्याएं जैसे कि बाल झड़ना, आंखों से धुंधला दिखना, डार्क सर्किल हो जाना, मोटापा बढ़ जाना और साथ ही चेहरे पर बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ हो जाना, ये हो जाता है जिनके periods ठीक से नहीं आते हैं और ये एक hormonal imbalance की वजह से होता है। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं मेरे पास कि मैम हमारे 2-2 महीने पीरियड नहीं आते, कोई तो कहता है हमारे 6-6 महीने periods नहीं आते हैं और किसी के एक महीने में 2-2 बार periods आ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, क्या प्रॉब्लम है, ठीक कर सकते हैं। तो अगर किसी के एक महीने में 2 बार periods आते हैं तो ऑब्वियसली ये एक मन में डर पैदा करने वाली स्थिति होती है कि कहीं हमारे अंदर कोई बीमारी तो पनप नहीं रही है कि एक महीने में 2-2 बार periods आ रहे हैं। और वहीं किसी के 6-6 महीने periods नहीं आते तो ये भी एक बहुत संवेदनशील स्थिति होती है, कोई बहुत सीवियर hormonal Problem होती है आपको, जिसकी वजह से आपके 2-2 महीने या 6-6 महीने periods नहीं आ रहे हैं। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आए हैं मेरे पास इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर भी, इस वजह से आज ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है और आप अभी तक समझ नहीं पा रहे हैं कि क्यों हो रहा है और आपको क्या करना चाहिए, तो इस वीडियो को कंप्लीट आप देखिए। काफ़ी हद तक आपका ये जो कंफ्यूजन है, आपका जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा और आपको समझ आ जाएगा कि अब आपको आगे क्या करना चाहिए और क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रतिभा और बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने channel best care of pregnancy में। अगर आपको periods problem है, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको कुछ टेस्ट हैं जो करवाने पड़ेंगे। ये कोई घरेलू उपचार से सही होने वाली बीमारी नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा गैप periods में आना, घरेलू उपचार से वो बीमारियां सही हो जाती है कि थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हो रही है बंद हो जा रही है, या फिर 5-10 दिन periods ऊपर हो जा रहे हैं, नीचे हो जा रहे हैं, तो आप घरेलू उपचार कर लेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। लेकिन 6-6 महीने periods आ ही नहीं रहे हैं तो ऑब्वियसली ये कोई hormonal Problem की वजह से ही है। तो उसको ठीक करने के लिए आपको ज़रूरी टेस्ट कराने पड़ेंगे। ये आपको पहले तो फाइंड आउट करना पड़ेगा कि क्या hormonal Problem है आपको, जैसे कि थायराइड है, इसमें भी periods बिगड़ जाते हैं, PCOD PCOS होता है तब भी periods डिस्टर्ब हो जाते हैं, ओवेरियन सिस्ट है, यूट्रस में सूजन है, तो अगर ऐसा है तो भी आपके periods जो हैं वो डिले हो जाएंगे, देर से आएंगे, रुक रुक करके आएंगे, बहुत दर्द होगा जब periods आएंगे, आपको बहुत पेट में दर्द होगा, आपके योनि में पेन होगा आपके, अगर ऐसा कुछ होगा आपके अंदर कोई ऐसी बीमारी पनप रही होगी तो इसके लिए बेस्ट है तो आपको टेस्ट कराने होंगे। पहले तो आपको फुल एब्डोमेन अल्ट्रासाउंड कराना होगा, आपको पूरे अपने पेट का एक अल्ट्रासाउंड कराना होगा, जिसमें आपको ये पता चल पाएगा कि कहीं आपको PCOD या PCOS तो नहीं है, ओवेरियन सिस्ट या फिर यूट्रस में सूजन तो नहीं है, या पेल्विक एरिया में कहीं आपके कुछ सूजन हो। कई बार इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा पेनफुल periods आते हैं, जब periods आते हैं तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, रुक रुक करके आते हैं, महीने में कई बार आ जाते हैं, ऐसी समस्याएं होती हैं। अगर PCOD PCOS है तो फिर तो 2-2 3-3 महीने periods आएंगे ही नहीं। अगर यूट्रस में सूजन है, ओवरी में सिस्ट है, तो भी आपको सेवियर periods problem हो सकती है और ये भी hormonal Problem की वजह से ही ये बीमारियां होती हैं। थायराइड की वजह से भी periods इरेगुलर हो जाते हैं, तो उसके लिए आपको ब्लड टेस्ट कराना होगा, TSH कराना होगा आपको, जिसमें कि अगर उसका लेवल कम या ज़्यादा है, नॉर्मल रेंज नहीं है, तो फिर इससे भी आप समझ सकते हैं कि आपका थायराइड जो है बढ़ा है या घटा है। ना घटना चाहिए ना बढ़ना चाहिए, एक नॉर्मल रेंज तक रहना चाहिए। नॉर्मल रेंज अराउंड 5 तक होती है, अगर इससे ज़्यादा या कम होता है तो TSH जो है इस माना जाता है कि आपका थायराइड बढ़ा हुआ है। TSH मतलब थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो थायराइड को स्टिमुलेट करने वाले हार्मोन्स होते हैं वो उसकी वजह से भी कई बार periods जो है वो इरेगुलर हो जाते हैं। तो इतना कराने पे आपको काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा कि प्रॉब्लम क्या है। अगर इनमें से कोई भी समस्या है, लाइक आपको PCOD PCOS है, तो उसको आप घरेलू उपचार से भी ठीक कर सकते हैं या फिर आप इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं। घरेलू उपचार से अगर आप ठीक करना चाहते हैं तो उस पर ऑलरेडी चैनल पे वीडियो है, आप देख सकते हैं। अगर आपका ओवेरियन सिस्ट है तो भी आप उसी वीडियो में आपको ये तरीका भी मिल जाएगा जिसमें मैंने 5 उपाय बताए हैं जिसमें आप PCOD, PCOS और ओवेरियन सिस्ट को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई समस्या नहीं है फिर भी आपके periods इरेगुलर हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ स्टाइल ख़राब है, आपकी डाइट ख़राब है, आपका स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा हाई है, इस वजह से आपके periods जो हैं वो सही से नहीं आते हैं। अगर ये सब आपके क्लियर हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ ठीक है, तो फिर आपको अपनी लाइफ स्टाइल को ठीक करना होगा, आपको अपनी डाइट को बहुत ज़्यादा बेहतर करना होगा, बहुत अच्छी डाइट रखनी होगी, आपको बाहर की चीज़ें नहीं खानी है, प्रिजर्व फूड, डिब्बा बंद फूड आपको नहीं लेने हैं, बहुत ज़्यादा सॉल्ट और शुगर नहीं लेना है आपको अपनी डाइट में, और साथ ही एक अच्छी नींद लेनी है और स्ट्रेस फ्री लाइफ जीनी है। अगर आप इतना करते हैं तो इससे periods ठीक हो जाएंगे। साथ ही अगर आप कोई फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करते, जैसे कि ना आप वॉक करते हैं, ना योगा, एक्सरसाइज, जिम, अगर आप कुछ भी नहीं करते हैं तो इनमें से कोई भी एक एक्टिविटी जो आपको अच्छी लगे, आप वॉक कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, जिम कर सकते हैं, एरोबिक्स कर सकते हैं, करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इससे महिलाओं का जो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं जैसे कि ओवरी है, यूट्रस है, पेल्विक एरिया है, इनमें ब्लड का फ्लो बढ़ता है, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां जो हैं यूं ही बिना किसी ट्रीटमेंट के ख़त्म हो जाती हैं। periods हमेशा ठीक से आते हैं, रेगुलर आते हैं। तो जिन लोगों को भी periods की प्रॉब्लम है, अगर उनके periods में ब्लीडिंग कम होती है या 5-10 दिन ऊपर हो जाते हैं या टाइम टू टाइम नहीं आते, तो वो भी ज़रूर फिज़िकल एक्टिविटी करिए। कुछ नहीं कर सकते तो आप सिंपली वॉक करिए, डेली वॉक करिए। इससे भी आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा आपके periods पे फ़र्क पड़ा है, आपका periods का फ़्लो कितना सही हो गया, periods के आने की टाइमिंग कितनी सही हो गई है। तो इसको भी आप आजमा के देखिए, जिनको भी लगता है कि उनके पीरियड जो है वो सही से नहीं आते या फ़्लो के साथ नहीं आते हैं।
तो I hope कि अब आप समझ गए होंगे। अगर आप कोई टेस्ट कराते हैं और आप जानना चाहते हैं कि रिपोर्ट्स में आपके क्या आया है, आप डॉक्टर से नहीं कंसल्ट कर पा रहे हैं, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे अपनी रिपोर्ट सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम हैंडल है best care of pregnancy, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप मुझे अपनी जो रिपोर्ट है आप मुझे इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं, या फिर आप मुझे फेसबुक पर भी सेंड कर सकते हैं, क्योंकि फेसबुक पे भी कमेंट्स की संख्या कम है तो मैं आसानी से देख लेती हूँ। इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ जाते हैं तो मैं सबके कमेंट्स एक दिन में नहीं देख पाती हूँ, थोड़ा सा टाइम लग जाता है मुझे। कोशिश रहती है सबके रिप्लाई कर दूँ, कर भी देती हूँ मैं सबके रिप्लाई, लेकिन थोड़ा सा मतलब ये नहीं होता कि एक ही दो दिन में मैं सबके रिप्लाई कर दूँ, थोड़ा सा टाइम लग जाता है मुझे। तो अगर किसी की रिपोर्ट बहुत ज़्यादा इमरजेंसी वाली है तो आप मुझे फेसबुक पर कर सकते हैं शेयर, फेसबुक पेज पर, वहाँ पे भी कमेंट्स की संख्या बहुत ज़्यादा कम है तो मैं वहाँ आसानी से थोड़ा देख लेती हूँ। तो आप मुझे अपनी रिपोर्ट सेंड कर दीजिएगा, लिंक आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो I hope कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा ताकि किसी की हेल्प हो सके। चलिए मिलते हैं एक खास वीडियो में किसी नई और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और बेस्ट केयर ऑफ प्रेगनेंसी देखते रहिए। Bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. नमस्कार।